Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये वीडियो पूरी तरह से POOL COUNSELLING से रिलेटेड है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि POOL COUNSELLING कब से स्टार्ट होगी, कब ओवर होगी, कब आपको कॉलेज अलॉट होंगे और POOL COUNSELLING कौन-कौन कर सकते हैं। सबसे पहले तो मैं आप सभी का ये डाउट क्लियर करना चाहूँगी, मेरे पास काफ़ी कमेंट्स ये आए हैं कि अगर हमें हमारी पसंद का कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है तो क्या हम उसे चेंज कर सकते हैं? तो आंसर है नो, आप अपने अलॉटेड कॉलेज को चेंज नहीं कर सकते किसी भी कंडीशन में। हाँ, आप उसे रिजेक्ट कर सकते हैं, लेकिन उसके बाद आपके जो पाँच हज़ार रुपये हैं वो आपको वापस नहीं मिलेंगे। या तो आपको उसी में एडमिशन लेना होगा या फिर आपके पास दो ऑप्शन बचते हैं, POOL COUNSELLING और DIRECT ADMISSION, जो कि सेकेंड और थर्ड, थर्ड राउंड है काउंसलिंग के। तो जब आप POOL COUNSELLING करेंगे तो फिर से आपको उतनी ही फ़ी पे करनी होगी जितनी कि आपने, अ, अभी पहले फेज़ में की थी। तो वो पाँच हज़ार अलग से और साथ में कॉलेज की फ़ीस, तो POOL COUNSELLING में आपको पूरी फ़ीस एक साथ पे करनी होगी। इन शॉर्ट कि आपके जो पाँच हज़ार रुपये हैं वो आपको नहीं मिलेंगे। और दूसरा आपको जो नुकसान होगा वो ये होगा कि आपको POOL COUNSELLING में गवर्नमेंट कॉलेज का तो ऑप्शन बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज की सीट्स ऑलरेडी फुल हो चुकी हैं। तो अब ये आप पर डिपेंड करता है कि आप, अ, POOL COUNSELLING करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, और अगर आपको जो कॉलेज मिला या आप उसी में एडमिशन लेना चाहते हैं। तो चलिए POOL COUNSELLING समझ लेते हैं। देखिए, आपकी जो POOL COUNSELLING है वो सोलह दिसंबर से स्टार्ट होगी। सोलह दिसंबर से आपके जो रजिस्ट्रेशन है वो स्टार्ट हो जाएंगे। इसमें देखिए आपका रजिस्ट्रेशन का अलग दिन क्यों नहीं दिया गया है। आपकी रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग दोनों साथ-साथ चलेंगी शुरू से ही, क्योंकि आपको इसमें फ़ीस पूरी एक साथ पे करनी होती है। आपकी जो फ़ीस होगी, क्योंकि आपको प्राइवेट कॉलेज ही मिलेगा, ये फ़ीस आपको पूरी एक साथ पे करनी होगी। और आप POOL COUNSELLING सोलह को भी कर सकते हैं, सत्रह को भी कर सकते हैं, अट्ठारह को भी कर सकते हैं, नाइनटीन को सिर्फ आप चॉइस फिलिंग कर सकते हैं। नाइनटीन को अगर आपने चॉइस लॉक नहीं की है तो वो अपने आप लॉक हो जाएंगी। ओके, फिर ट्वेंटी को आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा। अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है तो आपकी जो, अ, फ़ीस है, अगर आपको कॉलेज अलॉट हो जाता है और आपको वो कॉलेज पसंद नहीं है तो आपकी ये फ़ीस आपको वापस नहीं होगी। लेकिन अगर आपको POOL COUNSELLING में कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता है तो आपकी ये सारी फ़ीस आपको रिफ़ंड हो जाएगी। इसलिए POOL COUNSEL-, COUNSELLING में जब आप चॉइस फिलिंग करेंगे तो प्रेफरेंस ऐसी रखिए जिनमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं। ऐसा कोई भी कॉलेज आप फिल ना करें जिनमें आप एडमिशन नहीं लेना चाहते या फिर आप नहीं जा सकते। ज़्यादा कॉलेज, अ, फिल करने के चक्कर में आप कोई भी ऐसा कॉलेज ना करें जो आपको मिल जाए और आपको उसमें फिर बीएड करनी ही पड़ेगी। तो देखिए ट्वेंटी को अलॉटमेंट हो जाएगा, उसके बाद फिर आपका Twenty one, twenty two, twenty three, ये तीन दिन मिलेंगे आपको कॉलेज में रिपोर्ट करने के लिए, अपना अलॉटमेंट अलॉटमेंट लेटर लेकर जाने के लिए, और उसी दिन आपका वेरिफिकेशन हो जाएगा। तो ये थी पूल काउंसलिंग से रिलेटेड पूरी इन्फॉर्मेशन, और ये उनके भी डाउट मैंने इसमें क्लियर किए हैं जिनको कॉलेज मिला है पर उनको पसंद नहीं आ रहा है वो कॉलेज। और देखिए, जिनको कॉलेज मिला ही नहीं है उनको ईजिली पाँच हज़ार रुपये भी वापस हो जाएंगे और वो पूल काउंसलिंग कर सकते हैं। तो ये कह सकते हैं कि पूल काउंसलिंग कोई भी कर सकता है। अगर आपको फर्स्ट, सेकंड, थर्ड या फोर्थ फेज़ में कोई कॉलेज मिलता है, पसंद नहीं आता है, आप वहाँ रिजेक्ट करके पूल काउंसलिंग या डायरेक्ट एडमिशन ले सकते हैं। तो ये थी हमारी इन्फॉर्मेशन। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें, शेयर करें। अभी भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, पर पहले वीडियो को ध्यान से देखिए। Thank you.